दोस्तों आप लोगोंने कहोच सुनी होगी कि पानी में कूदने से पहले एक बार ये चेक कर लेना चाहिए कि पानी कितना गहरा है इससे आप लोग अपने लिए जो भी required चीजे हैं वो लेकर कूदोगे कि कहीं जो है डूब न जाए इसी दिए जैसे आप लोग का prelims जो है उसमें आप लोग को किस तरीकी performance देनी है ताकि कम से कम पहला step आप लोग का clear हो जाए तो इसके लिए आप लोग के सामने UPSC के दौरा जो qualifying marks है last year के वो declare कर दिए गए है सारी बाते एक एक detail में बताऊँगा रिसी के साथ में जो topers के marks है वो भी हाँ पर इनके दौरा बता दियेगे हैं कि total अब की बार topers के दौरा कितने marks जो हैं वो अचीव कियेगे हैं तो इनके बारे में भी मैं आप लोग से बाते करूँगा सबसे पहले हम लोग prelims के बारें बात करते हैं जो अभी 2021 का जो result है उसके बेस पर अगर आप लोग बात करोगे तो यहाँ पर prelims means सबके और final जो cut off है वो अभी आप लोगे सामने हैं तो अगर यह चीज़ आप लोग माइड में अच्छी से clear कर लोगे तो फिर आप लोग को कोई दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी अब की बार जो prelims का result रहा वो जैसे expect किया जा रहा था कि paper का level जो था वो काफी high आप लोग को देखने को मिल रहा था तो इसकी वेज़ से आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि जो यहाँ पर marks है वो 87 है general category के यानि कि prelims का cutoff जो general category का है वो है 87 क्योंकि paper का level जो था वो काफी अच्छा था अगर आप लोगो ने paper उठा कर देखा होगा last year का economically जो weaker section है अगर उसके बारे में आप लोग बात करेंगे तो यहाँ पर 80 था इसका other backward classes का OBC यानि के इसका 84 SC का 875 इसी के साथ में ST का यह है basically 70 और बागी जो person with disability है उनमें अलग-अलग category है तो यह आप लोग को देखने को मिलेगा यह तो होगे आप लोग का prelims का जो आप लोग का cutoff निकला अगर mains के cutoff की बारे में आप लोग बात करेंगे तो आप लोग को देखने को मिलेगा कि 745 है mains का cutoff यह जो भी आप लोग के बाकी जो सबसे important बात यहाँ पर बोली जा रही है, वो यहाँ पर यह कि अगर आप लोग चाहते हैं कि आप लोग mains के अंदर जाएं, तो यह नीचे और लेडी लिख दे गया है कि GS paper जो है, only आप लोगा तभी चेक होगा, जब GS paper 2, यानि कि CSET के paper में आप लोग 33 marks लेकर आएंगे, यानि कि जो भी अभी आप लोग prelims देने जा रहे हैं, अगर उसमें आप लोगा CSET का paper के लिएर नहीं होता है, जो कि कई बार कई सारे लोगों का नहीं होता है, ये reality मानों आप लोग घलके में नहीं लेना है, तो यहाँ पर 33 marks आप लोग पर at least चाहिएंगे वहाँ पर, अगर 33 marks भी यहाँ पर लेकर नहीं आओगे, तो GS का paper चेकी नहीं होगा, तो GS में कितनी भी महनत आप लोगों ने क्यों ने कियो, पर लेकिन आप लोग का result जो है, वो आप लोग का नहीं आने वाला है, क्यों? क्योंकि 33 marks लाना है यहाँ पर, यह basically compulsory है, ऐसा आप लोग यहाँ पर बोल सकते हैं, ठीक है? तो यहनि कि 33% marks आप लोग यहाँ पर होने चाहिए, बाकि आप लोग अच्छे से perform करका हो, बाकि same pattern आप लोग को देखने को मिलेगा, आप लोग के essay का paper, GS 1st, 2nd, 3rd, 4th, या फिर optional के दोनों paper, यह paper आप लोग के तभी check होंगे, अगर जो कि आप लोग का at least 10% marks आप लोग यहाँ पर नहीं चाहिए, each 7 जो है, यानि के minimum check तो हो जाएंगे, मतलब इसमें minimum 10% marks लाने आप लोग के जरूरी है, अगर 10% से marks कम आ रहे हैं हाँ पर, इन paper के अंदर में, तो बोला गया है each, यानि के हर एक paper के अंदर में आप लोग को 10% marks लाने हैं, अगर यहाँ पर 10% marks नहीं होंगे, यह 745 है, पर लेकिन जैसे ही आप लोग इस means के result के अंदर में interview के भी marks एड कर देते हो, तो फिर यह आउ जाता है आप लोग का 953, तो यह मैंने आप लोग का general category के बताया, तो 953 है फिलाल general category का जो cutoff है, यही cutoff अगर आप लोग economically weaker section में जाएंगे, तो यह 713 आप लोग को देखने को मिलेगा, और इसी cutoff को अगर आप लोग जाकर देखेंगे basically interview के साथ में, तो यह 916 है, OBC में जाकर जाएंगे तो 707 होगा, और यहाँ पर अगर आप लोग सेम pattern आप लोग देखेंगे, आप लेकिन interview के marks में थोड़े से कम होए हैं, आप लेकिन 883 हो गया है, और बाकी सेम pattern आप लोग यहाँ पर कम कम होता हुआ नजर आएगा, जब आप लोग जाएंगे person with disability section के साथ में, ठीक है, तो यह बाते आप लोग यहाँ पर देखने को मिल रही है, और स्टार्टिंग से ही यह बात अगर जितनी किलर रहेगी, उसी तरीके सा आप लोग अपनी performance जो है, वो examination hole में दे पाऊगे, next अगर मैं आप लोगों से बात करूँ जैसे अभी, जब ही जो है सुरुती के द्वारे हैं आपर All India rank जो है वो टोप लाई गई, इनके मेंस के अंदर जो marks हैं यह है 932, ठीक है, याणि के 932 इनके नंबर है मेंस के जो answer rating होता है, जिसमें आप लोगों के total मिला कर अगर बात किजाए, तो चार paper तो ऐसे के होते हैं, आप लोगो बता है, इसमें भी आप लोग यह language के paper होते हैं, वो qualifying होते हैं, उनके marks count नहीं होते हैं, आप लोगो पता होगा, पर लेकिन यह जो paper होते हैं, यह 7 paper, इनके marks count होते हैं, यह आप लोग याद रखेगा, इनको सब को count करने के बाद में जब आप लोग देखोगे, तो 932 हैं यहां पर, जो इनके total number बने हैं, पर लेकिन जब यहां पर PT, इनके personality test, इनके जब interview add कर दिया, तो 1105 marks आप लोग को देखने को मिले, और इन 1105 marks पर जो है, इनकी rank जो है, वो first बन गई, दूसरी जो rank है, वो है अंकिता अगरवाल, ठीक है, तो इहां पर यह अच्छा खासा difference है, अगर number के बामले में, आप लोग बात करें, इंटर्वी में आप लोग इहां पर इनके 189, यानिके 179 देखने को मिलेंगे, टोटल 1050 इनके number आए, और इनकी second rank बन गई, ठीक है, इस तरीके से आप लोग यहां पर समझ सकते हैं, तो आप लोग यहां पर जो यह marks दे रखें, इसके base पर आप लोग अंदाजा लगा सकते हैं, कि आप लोग को अपनी जो preparation का level है, वो कैसा रखना है, और यह जो पूरी list है, जो भी सारे marks हैं हाँपर, यह मैं आप लोगो telegram पर provide करा दूँगा, इसके अंदर आप लोग देख लेना है हाँपर, जो कि आप लोग को देखने को मिलेंगे, सारे के सारे number, सारे के सारे हाँपर provide करा दिएगें, तो आप लोग जिस भी category में आते हैं, उस category को भी आप लोग देख लेना, कि आप लोग की category में अगर कोई person है, उसके कितने number यहाँपर आ रहे हैं, ताकि आप लोग उसको अच्छे से connect कर पाओ, क्योंकि कई सारे लोग जो रहते हैं, वो category के साथ में देखना चाते हैं, कि यार हमारी category के person जो है, अगर उनको हम लोग check करेंगे, तो हमारे number कितने बैठेंगे, तो यह भी आप लोग यहाँपर check कर सकते हैं, तो यह काफी important हो जाता है, तो इसको आप लोग अच्छे से check कर लेना एक बार, तो यह आप लोग देखते हैं, और यह सारी चीज़ आप लोगो टेलिग्राम पर मिल जाती है, टेलिग्राम पर आप लोग जाएंगे, जैसे देख सकते हैं, मैंने ओलेडी result भी आप लोग डाल दिया, और हाँ, जो दूसरा चेनल है, वी टोक्स का, उस पे एक छोड़ी सी वीडियो डाली है, प्राइमिस्टर मोदी साब के द्वारा भी बधाई दीगे है, बड़ी बात है, और आप लोग देख से हैं, कि यह देख में जब result आता है, और यह result आप लोग के सामने हैं, बाकी हाँ पर सारी चीज़े हैं, एक वीडियो डाली थी, बजट वाली, वो भी देख लेना, साल का पूरा current affair देख लेना, ताकि कोई भी जब exam में जाकर बैठो, दिक्कत आप लोग को देखने को नहीं मिले, तो उस तरीके से चीज़े आप लोग को लेकर चलनी है, तो जो भी वीडियो बना रखिये, रिवजन के लिए उनको आप लोग देख लेना अच्छे से, तो इस तरीके से अपनी प्राहिक को लेकर चलने हैं, ठीक है, बतना, all the best to all of you.